हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो लेक्चर में जो वर्किंग मॉडल होगा charging and discharging of a capacitor, उसके लिए आपने कैसे कनेक्शन करने हैं, किस तरह से वो मॉडल जो है वो वर्क करेगा, उसके बारे में स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे जो सर्किट डायग्राम है, हमने एक ये बैटरी ले ली। बैटरी का जो एक एंड है, मान लो पॉजिटिव एंड जो है रजिस्टर के एक एंड के साथ, रजिस्टर का दूसरा एंड जो है एलईडी बल्ब के एक एंड के साथ, एलईडी बल्ब का दूसरा एंड स्विच के वन एंड के साथ, स्विच का दूसरा एंड capacitor के एक एंड के साथ, और capacitor का दूसरा एंड जो है बैटरी के नेक्स्ट मतलब नेगेटिव टर्मिनल के साथ ज्वाइन कर देंगे। फिर उसके बाद ये हमारे पास हो जाएगा charging के लिए। क्लियर? discharging के लिए क्या करेंगे हम, एक अनदर स्विच कनेक्ट कर देंगे। स्विच का एंड जो है एक वो रजिस्टर के साथ, रजिस्टर का दूसरा एंड जो है एलईडी के साथ, एलईडी का दूसरा एंड फिर जो हमारे पास बैटरी के एक एंड के साथ। इस तरह से हमारे पास ये सर्किट कंप्लीट हो गया है। अब हम चेक करेंगे कि ये capacitor जो है वो चार्ज है कि नहीं है। हम स्विच ऑन करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पे जो एलईडी बल्ब जो है वो ग्लो नहीं हुआ, मीन्स कि हमारे पास जो capacitor था वो डिस्चार्ज था। नाउ इसके बाद हम इस capacitor को चार्ज करेंगे बैटरी की सहायता से। सो यहाँ पे हम जो charging के लिए हमारे पास ये सर्किट, इस स्विच को ऑन करेंगे। आप देखोगे कि, कि हमारे पास यहाँ पे एलईडी ग्लो कर रही है, मीन्स करंट फ्लो कर रहा है, तो इससे ये capacitor जो है वो चार्ज हो जाएगा। इसके बाद हम स्विच ऑफ कर देंगे यहाँ पे, और discharging के लिए जो स्विच लगा के रखा हुआ है इसको ऑन करके देखेंगे, और आप यहाँ पे देखोगे कि एलईडी बल्ब कुछ समय के लिए ग्लो किया, फिर उसके बाद उसने ग्लो करना बंद कर दिया। इससे ये इंडिकेट हुआ कि हमारे पास जो capacitor था वो चार्ज हुआ था और अब वो डिस्चार्ज हो चुका है। सो इस तरह से आप charging और discharging ऑफ ए capacitor का जो वर्किंग मॉडल है उसको आप बना सकते हो।